हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel R K VERMA ELECTRICAL पर। तो फ्रेंड्स, इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि उत्तर प्रदेश में जो आचार संहिता लगी हुई थी वो आपकी कब ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, इस पर आप देख पा रहे हैं इस नोटिफिकेशन के द्वारा, यानी ये प्रेस नोट है, मीडिया सेल कार्यालय मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश, चतुर्थल विकास भवन, जनपद मार्केट, हजरतगंज, लखनऊ की तरफ से है। और डेट की बात करें तो ये आपकी 11 मार्च 2022 यानी कल ही की अपडेट है और प्रेस नोट ये जारी किया गया है। और ये है भारत, भारत निर्वाचन आयोग द्वारा विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 के क्रम में दिनांक 8 जनवरी 2022 को, जैसा कि आप सभी को पता है, आचार संहिता लागू की गई थी। उत्तर प्रदेश के जनपद, जनपदों जहां विधानसभा परिषद के स्थानीय प्राधिकरण निर्वाचन क्षेत्र में द्विवार्षिक निर्वाचन होने हैं को छोड़कर तत्काल प्रभाव से आपकी जो निष्प्रभावी हो गई है। यानी दोस्तों, आपकी जो आचार संहिता लगी हुई थी उन जगहों को छोड़कर जहां पर आपके विधानसभा परिषद के चुनाव द्विवार्षिक चुनाव होने हैं, उन जगह को छोड़कर बाद बाकी आपकी जो आचार संहिता है वो आपकी कल ही की डेट में यानी 11 मार्च की डेट में पूरी तरह से तत्काल प्रभाव से इसको समाप्त किया जा चुका है। इस संबंध में विधान परिषद के स्थानीय प्राधिकारी निर्वाचन क्षेत्र के द्विवार्षिक निर्वाचन के संबंध में आयोग के पत्र दिनांक 28 जनवरी 2022 में दिए गए निर्देशों के अनुसार आचार संहिता के उपबंध में लागू रहेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फाइनली दोस्तों, और ये जो है आपके अजय कुमार शुक्ला जी हैं, मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं उत्तर प्रदेश के। फाइनली दोस्तों, इस वीडियो में आपको क्लियर हो गया होगा कि जो आपकी आचार संहिता है वो 11 मार्च 2022 यानी कल ही की डेट में तत्काल प्रभाव से आपकी निष्प्रभावित हो गई है। तो दोस्तों, काफ़ी बच्चों के ये डाउट थे कि आचार संहिता ये कब खत्म होगी, तो फाइनली दोस्तों कल ही की डेट में आचार संहिता खत्म हो गई है। जैसा कि आपने देख लिया होगा कि आचार संहिता के खत्म होने के बाद ही तुरंत एक रिजल्ट आया था यूपीपीसीएल जेई का, और फाइनली उसके साथ साथ एक वैकेंसी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया था। अब दोस्तों, जो बाद बाकी जो प्रक्रियाएं हैं जिस भी डिपार्टमेंट में वैकेंसी को लेकर अटकी हुई हैं, फाइनली वो आपकी स्टार्ट हो जाएंगी। तो दोस्तों, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं तरह से वीडियो लाता रहता हूँ। तो thank you for watching this video, see you next time.